नाउ स्टूडेंट्स इस डाउट को देखिए। Anelectricrefrigeratorrated this 400 watt, okay. तो पावर आपको बच्चों गिवन है, ठीक है। वॉट किसका यूनिट होता है? पावर का, ओके। तो यहाँ पर बच्चों आपको देखिए पावर गिवन है इस तरीके से, power is equals to 400 watt, ठीक है students, okay correct. Operates 8 hours per day, correct. तो यहाँ पर पर डे का टाइम कितना दिया हुआ है, ध्यान से सुनिए बच्चों। <clears throat> Time for per day, time for per day का मतलब वन डे, एक दिन में इस हीटर को कितने टाइम तक के लिए यूज में लिया जाता है? 8 आवर्स के लिए। 8 आवर पर डे का मतलब है टाइम फॉर वन डे, है ना, पर डे का मतलब वन डे, एक दिन मतलब दिन में इसको 8 घंटे यूज किया जाता है, okay. Time for one day, time is equals to कितना दिया बच्चों? 8 आवर्स, सही है। अब सुनिए ध्यान से, कह रहा है what is the cost of energy to operate it for 30 days at rupees 3.00 पर किलो वाट आवर। अब बच्चों बात समझिए जरा, देखिए एग्जाम में वो आपको ऐसा भी दे सकता है, समझिएगा यहाँ क्वेश्चन में ऐसे भी दे सकता है, रुपीज 3.00 पर यूनिट भी बोल सकता है वो आपको, ठीक है ना, पर यूनिट भी बोल सकता है, और वो आपको रुपीज 3.00 पर किलो वाट आवर भी बोल सकता है, पर किलो वाट आवर भी बोल सकता है, बात दोनों सेम है। पर किलो वाट आवर, क्वेश्चन को ठीक उसी तरीके से सॉल्व करना है, ध्यान सुनिए बच्चों। किलो वाट आवर का मतलब ही यूनिट होता है, यानी कि 1 यूनिट का मतलब ही क्या होता है, मैं आपको बता देता हूं, जिन बच्चों को नहीं पता है उनके लिए मैं थोड़ा सा बताना चाहता हूं बच्चों, समझिए जरा। आपके घर में जो, अ, इलेक्ट्रिसिटी का बिल आता है ना, आप बोलते हो ना कि भाई इतनी यूनिट आई, 100 यूनिट आई, 150 यूनिट, तो वो क्या होता है, 1 यूनिट का मतलब क्या होता है, 1 यूनिट का मतलब होता है 1 किलो वाट आवर। ध्यान से सुनिए, यहाँ पे थोड़ा मैं आपको बताना चाहता हूँ, अभी सॉल्व मैं करा दूंगा क्वेश्चन, लेकिन मैं आपको थोड़ी नॉलेज देना चाहता हूँ, ध्यान सुनिए बच्चों। 1 यूनिट का मतलब ही क्या होता है पता है, 1 यूनिट का मतलब ही होता है 1 किलो वाट आवर, ठीक। अब 1 किलो वाट आवर का पता है क्या मतलब होता है, इसका मतलब होता है 1 kilo watt into 1 hour, ये मतलब होता है 1 इंटू 1 1, ओके। और सुनिए भाई, 1 इंटू 1 1 आ जाएगा, और kilo watt into hour kilo watt hour. इसमें से ध्यान से सुनिएगा, ये जो किलो वाट लिखा हुआ है ये पावर की यूनिट होती है, ठीक, और आर जो लिखा हुआ है ये टाइम की यूनिट होती है, ठीक, करेक्ट। और ध्यान से सुनिए बच्चों, 1 kilo watt, 1 kilo watt hour joules में 3.6 into ten to the power 6 joules के इक्वल होता है। ये किसके इक्वल होता है, 3.6 into ten to the power 6 joules के इक्वल होता है। कैसे होता है वो मैं आपको थोड़ा सा यहाँ दिखाना चाहूंगा, सवाल अभी मैं आपको करा दूंगा, लेकिन आपके कॉन्सेप्ट क्लियर होने चाहिए। 1 किलो वाट इंटू 1 आवर, अब ध्यान दो बच्चों, 1 किलो वाट में 1000 वाट होते हैं, सभी लोग को पता है, इतना नहीं पता आप लोग को बच्चों बताइए, हम्म, सभी बच्चों को पता है 1 किलो वाट में कितने वाट होते हैं, थाउजेंड वॉट होते हैं, सही है। तो यहाँ पर देखो वन किलो वाट की जगह हमने क्या लिखा, थाउजेंड वॉट लिख दिया, ठीक। इनटू में बच्चों वन आवर में कितने सेकेंड्स होते हैं, थर्टी सिक्स हंड्रेड। जिनको नहीं पता है ध्यान से सुन लीजिए, थर्टी सिक्स हंड्रेड सेकेंड्स होते हैं, ठीक है ना। तो वन आवर की जगह क्या लिखा हमने, थर्टी सिक्स हंड्रेड सेकेंड्स होते हैं। और याद रखिएगा बच्चों, वॉट को हटा के आप जूल पर सेकेंड लिख सकते हो, वॉट को हटा के आप जूल पर सेकेंड लिख सकते हो, ठीक। तो थाउजेंड और वॉट को हटा के आप जूल पर सेकेंड लिख सकते हो, याद रखिएगा हमेशा, ठीक। तो यहाँ से हो जाएगा क्या, थाउजेंड और वॉट को हटा के आपने क्या लिखा, joule per second into three six double zero second. ये सेकेंड से सेकेंड कैंसिल हो जाएगा तो कितना आ जाएगा, थ्री सिक्स डबल जीरो फिर ट्रिपल जीरो जूल्स। अब डेसिमल इसमें कहीं पर नहीं है, सबसे लास्ट में अज्यूम करेंगे और इस डेसिमल को यहाँ पर लेके आएँगे, तो क्या हो जाएगा यहाँ से थ्री पॉइंट सिक्स इंटू, अब ध्यान देना डेसिमल को जितने प्लेस लेफ्ट में लेके आते हो टेन की पावर में उतना प्लस में लिखना है, one two three four five six place left में लेके आ रहे हैं डेसिमल को, है ना। यहाँ से यहाँ ला रहे हैं तो हम क्या लिखेंगे, टेन की पावर सिक्स, ठीक है। तो इस तरीके से बच्चों वन किलो वाट आवर का मतलब क्या होता है, वन किलो वाट आवर का मतलब होता है ये one kilo watt into one hour, one kilo watt hour का ये मतलब होता है, ठीक। यानी कि अगर वन किलो वाट की आपके पास पावर रेटिंग की कोई मशीन है, उसको अगर आप एक घंटे तक के लिए चलाओगे तो वो इतनी इलेक्ट्रिकल एनर्जी कंज्यूम करेगी, ठीक है। तो वन यूनिट में वन किलो वाट आवर होता है, यानी कि three point six into ten to the power six joules होता है, ठीक है, समझ गए। तो वन यूनिट का बिल आने का मतलब है आपने इतनी एनर्जी कंज्यूम करी हुई है, इसका आपको पैसा देना पड़ेगा गवर्नमेंट को, ओके, या जो भी कंपनी आपको इलेक्ट्रिसिटी सप्लाई कर रही है, समझ गए। अब देखो, अब कुछ नहीं करना है, अब आप साफ साफ देख रहे हो बच्चों यहाँ पर ये पावर है, ये टाइम है, यानी कि पावर इंटू टाइम करोगे तभी तो आपको क्या मिलेगा, वन यूनिट एनर्जी, यानी कि ये एनर्जी का ये एनर्जी का फॉर्मूला हो गया। ये लीजिए, energy is equal to power into time. ध्यान सुनिएगा बच्चों, power is equal to energy consume by time होता है, तो यहाँ से भी आप देख सकते हो एनर्जी is equal to क्या हो जाएगा, पावर इंटू टाइम। तो पहले आप एनर्जी निकाल लीजिए, ध्यान से सुनिए, पहले आप इलेक्ट्रिकल एनर्जी निकाल लीजिए, जो क्वेश्चन में आपको दिया है थर्टी डेज तक के लिए आपको चलाना है, थर्टी डेज में कितनी एनर्जी कंज्यूम हुई वो आप निकाल लीजिए, किसमें, किलो वाट आवर में, और वन किलो वाट आवर का कॉस्ट दिया हुआ है। देखिए मैं आपको बताता हूँ, इधर आइए, बहुत आसान क्वेश्चन है, कुछ नहीं करना है। तो मैंने यहाँ फॉर्मूला लगाया E is equals to P into T, लेकिन ध्यान रहे पावर को किलो वाट में लेना है, ये देखिए पावर को किलो वाट में लेना है और टाइम को आर में लेना है, ठीक। तो ध्यान सुनिए बच्चों, पावर किसमें दिया है, वॉट में, तो वॉट से किलो वाट में कैसे जाओगे, थाउजेंड से डिवाइड करके, ठीक। तो इस पावर को आपने क्या करना है, थाउजेंड से डिवाइड करना है। जैसे ही आप पावर को थाउजेंड से डिवाइड करोगे, वॉट किसमें चेंज हो जाएगा, किलो वाट में। ये लीजिए, क्या दिक्कत है, ठीक, ओके। तो ये आपकी पावर, ये जीरो से जीरो कट गया और कितना आ गया, four upon ten, four upon ten को चलो ऐसे ही रहने देते हैं अभी, four upon ten kilo watt kilo watt आ गया, ओके। तो ये आपकी पावर हो गई और टाइम आपको दिया हुआ है, तो एक दिन में कितनी एनर्जी कंज्यूम होगी, ये एनर्जी हम निकाल रहे हैं, this is the energy for one day, okay, energy consume in one day, ठीक है, क्योंकि टाइम हम वन डे का रखेंगे यहाँ पर, ठीक है। ध्यान सुनिएगा, ये हम क्या निकाल रहे हैं, मैं लिख देता हूँ, एनर्जी consumed in one day, ठीक, कितना हो जाएगा बच्चों, पी की जगह आप कितना रखोगे, four upon ten, four upon ten क्या किलोवाट, तो ये पावर है, और इनटू में टाइम, टाइम कितना है एट आवर, ठीक। अब ध्यान दीजिएगा बच्चों, इसको आप सॉल्व करोगे तो ध्यान दो कितना आ जाएगा, फोर एट ज़ा थर्टी टू, ठीक, और डिवाइडेड बाय टेन, ठीक, kilowatt into hour, kilowatt hour, ये लीजिए, ये आ गई आपकी क्या, energy consume in one day. लेकिन हमें क्या निकालना है, energy consume in thirty days. आप उसको थर्टी डेज के लिए चलाते हो ना, तो this is the energy consume in one day, क्योंकि वन डे का टाइम रखा है तो एक दिन की एनर्जी आएगी। लेकिन उन्होंने हमसे ये बोला है कि थर्टी डेज में आप कितनी एनर्जी कंज्यूम करते हो उसके हिसाब से आपको बताना है कि आपका इलेक्ट्रिसिटी बिल कितना आएगा, ठीक है ना। तो सुनो, पहले आप energy consume in thirty days निकाल लीजिए, ध्यान से सुनिए, energy consumed in thirty days, तो थर्टी डेज में बच्चों कितना एनर्जी कंज्यूम होगा, बहुत इजी बात बता रहा हूं, सुन लो। एक दिन में अगर इतनी एनर्जी कंज्यूम करते हो thirty two by ten kilowatt, तो थर्टी डेज में कितनी कंज्यूम करोगे, इसको थर्टी से मल्टीप्लाई कर दो, बस सिंपल, ठीक। तो क्या किया, thirty two by ten into thirty, सुन लो, एक दिन में इतनी होती है तो थर्टी डेज में कितनी होगी, इसको थर्टी से मल्टीप्लाई करोगे तो इतना किलोवाट आवर एनर्जी आप कंज्यूम करोगे, ठीक। अब ध्यान सुनिए, टेन वन ज़ा टेन थ्री ज़ा, अब क्या आ गया, थ्री इंटू थर्टी टू आ गया। सॉल्व करिए, थ्री टू ज़ा सिक्स, थ्री थ्री ज़ा nine, ninety six kilowatt hour. अब मेरी बात ध्यान सुनिए, किलो वाट आवर की जगह आप यूनिट्स भी लिख सकते हैं, ठीक। अब सुनो, वन यूनिट का कॉस्ट कितना है, rupees three, three point zero zero का मतलब थ्री, या वन किलो वाट आवर का कॉस्ट कितना है, इतना, तो इतने किलो वाट आवर या इतने यूनिट का मास कितना, इतने यूनिट का चार्ज कितना होगा या बिल कितना होगा वो आपको निकालना है, ठीक। तो ध्यान से सुनिए, यहाँ कर लेते हैं। Cost of one kilowatt hour energy या वन यूनिट आप इसको बोल सकते हो, इसका कॉस्ट कितना दिया हुआ है, rupees three point zero zero, यानी कि rupees three point zero zero का मतलब क्या हो गया, रुपीज थ्री, ठीक। एक किलो वाट आवर का कॉस्ट इतना है, तो आपने कितनी एनर्जी कंज्यूम करी थर्टी डेज में, यहाँ पे चेक करिए, आपने इतनी एनर्जी कंज्यूम करी तो इतने का कॉस्ट कितना होगा, इसको आप क्या करोगे, थ्री से मल्टीप्लाई, तो cost of, cost of 96 kilowatt hour बोल दीजिए या 96 यूनिट्स बोल दीजिए, बात सेम है।
ठीक, किलो वाट आवर को ही यूनिट भी बोलते हैं, ठीक। तो बस भाई एक यूनिट का कॉस्ट इतना है तो 96 यूनिट का कॉस्ट कितना होगा, थ्री को हम क्या करेंगे, इससे मल्टीप्लाई करेंगे 96 से, ठीक, कर दीजिए, कितना आ जाएगा, थ्री सिक्स ज़ा एटीन, वन जाएगा, थ्री नाइन ज़ा twenty seven plus one twenty eight, ठीक। तो रुपीज़ टू हंड्रेड एट्टी एट। अब इसको ठीक से लिख लीजिए, तो रुपीज़ चेक कर लो, थ्री सिक्स ज़ा एटीन है ना, थ्री सिक्स ज़ा eighteen, one three nine twenty seven plus one twenty eight, rupees two hundred eighty eight point zero zero भी आप इसको लिख सकते हो, टू एट्टी एट लिख दो या two eighty eight point zero zero भी आप इसको लिख सकते हो। तो इतना टोटल कॉस्ट आपका, मतलब इतना बिल आपको देना होगा अगर आपके पास एक ऐसा हीटर है या रेफ्रिजरेटर है जो भी उन्होंने दिया था जिसका पावर कितना है फोर हंड्रेड वाट और जिसको थर्टी डेज के लिए आप चलाते हो और दिन में आठ घंटे डेली चलाते हो, तो आपका बिजली का बिल इतना आएगा, ठीक है, यानी कि इलेक्ट्रिसिटी बिल इतना आएगा, ठीक है।